नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रीजनिंग के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों हम आपके लिए रीजनिंग पार्ट वाइज करा रहे हैं, मैथ पार्ट वाइज करा रहे हैं और पार्ट वाइज में दोस्तों हम उन प्रश्नों को शामिल करते हैं जो सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं, जो एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न होते हैं, जो बार बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले आप मैथ और रीजनिंग के दोस्तों सारे पार्टों को जरूर देख लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहला प्रश्न।
देखिएगा दोस्तों, ये रहा आपका पहला प्रश्न। और पहला प्रश्न दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों प्रश्न है। ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और इस टाइप के प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। सिंपल तरीका दोस्तों बता रहा हूँ, बहुत आसान तरीका, आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। एक बात और बता दूं दोस्तों, ये रीजनिंग का पार्ट नंबर एक सौ छप्पन है, ध्यान दीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, दी गई श्रृंखला में अगली संख्या खोजे। दोस्तों यहाँ पे एक श्रृंखला चल रही है, यानी सीरीज चल रही है और यहाँ पे खाली स्थान है, यहीं पे बताना है आपको कौन सी संख्या होगी। तो दोस्तों इसके लिए आसान तरीका मैं बता रहा हूं, देखिएगा। श्रृंखला से रिलेटेड आपके एग्जाम में कभी भी क्वेश्चन आएगा, सबसे पहले आप क्या करेंगे दोस्तों, श्रृंखला के संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, कैसे संख्याएं आगे बढ़ रही हैं। कहने का मतलब है दोस्तों चार है, आठ है, चौबीस है, बारह है, चौबीस है, बहत्तर है, छत्तीस है, बहत्तर है। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे मैं आसान तरीका बता रहा हूँ। अब देखिए, जब ऐसे संख्याएं नजर आए तो आप ऐसे देखिएगा। अगर मैं बोलूँ देखिए चार के बाद आठ है ना, अगर मैं बोलूँ दो गुना कर दीजिए, चार गुना के आठ, आठ के बाद चौबीस है ना, तीन गुना कर दीजिए, क्या होगा चौबीस, चौबीस के बाद बारह है ना, भागे दो कर दीजिए, यानी आधा कर दीजिए, क्या हो जाएगा दोस्तों, भागे दो करेंगे तो बारह। फिर उसके बाद देखिए बारह के बाद चौबीस है ना, गुने दो, फिर उसके बाद से दोस्तों बहत्तर है ना, गुने तीन, फिर उसके बाद छत्तीस है ना, भागे दो। समझ रहे हैं क्या हो रहा है दोस्तों? यहाँ पे देखिएगा गुने दो, फिर गुने तीन, फिर भागे दो, यहाँ तीन ही इससे चला, फिर ऐसे फिर से यही रिपीट हो रहा है, गुने दो गुने तीन भागे क्या हो गया दोस्तों दो। समझ में आ गया। फिर उसके बाद से क्या होगा दोस्तों, गुने दो, अब आगे क्या होगा दोस्तों, गुने तीन होगा। तो बहत्तर गुने तीन करेंगे तो तीन में बहत्तर से गुना कर दीजिए दोस्तों, क्या कर लीजिए आप तीन से बहत्तर में कर लीजिए, तो तीन दूना के छह हो जाएगा और तीन सत्ते क्या होगा इक्कीस होगा, यानी दो सौ सोलह हो जाएगा। और आगे पूछता तो हम क्या करते दोस्तों, भागे दो करते, लेकिन आगे पूछा नहीं है तो इसलिए यहाँ पे हम नहीं करेंगे। इसका आंसर होगा दो सौ सोलह। देखिए दो सौ सोलह किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में है आपका। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और लास्ट में दोस्तों हम आपसे एक प्रश्न भी पूछेंगे। प्रश्न टेस्ट के तौर पर रहेगा, होमवर्क के तौर पर रहेगा, जिसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है। सारे क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम ओरिएंटेड लिए हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। देखिएगा दूसरा क्वेश्चन वेन डायग्राम के है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है दोस्तों, निम्न में से कौन सा आरेख निम्नलिखित के बीच संबंध को दर्शाता है।
पिता, माता, कवित्री, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, वेन डायग्राम से भी रिलेटेड, यानी वेन डायग्राम का क्वेश्चन आपके एग्जाम में कभी भी आएगा तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले दोस्तों आप इन शब्दों पे विचार करेंगे जिनका दोस्तों वेन डायग्राम बनाना है। कौन कौन शब्द है, पिता है, माता है, कवित्री है। अब इसमें क्या विचार करना है, कैसे सोचना है, आप ये देखेंगे कि इनका एक दूसरे से संबंध कैसा है। पिता कौन होता है, माता कौन होता है, कवित्री कौन होता है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पिता तो आपको पता ही है, माता पता है, कवित्री नहीं पता होगा बहुत लोगों को। कवित्री देखिए, कवि एक होते हैं, कवित्री होती है। जो कवि होता है वो मेल होता है, जो कवित्री होती है वो क्या होती है दोस्तों, फीमेल होती है। यानी कवित्री में क्या होगा दोस्तों, कुछ माताएं कवित्री होती हैं, ठीक है, या कह लीजिए कुछ कवित्री माताएं भी होती हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं। इसका संबंध कवित्री का माता से हो जाएगा, लेकिन कवित्री का संबंध पिता से नहीं होगा, कभी होता तो होता, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, अभी मैं वेन डायग्राम बना रहा हूं तो और अच्छे से क्लियर होगा। ये मान लेंगे दोस्तों क्या है, ये मान लेंगे दोस्तों क्या है, ये पिता हो गए, पिता अलग हो गए, ये माता हो गई, और माता में से दोस्तों कुछ माताएं क्या होती है दोस्तों, कवित्री होती है। सभी माताएं कवित्री नहीं होती है, कुछ माताएं कवित्री होती है। इस टाइप से, इस टाइप से देखिए किस ऑप्शन में वेन डायग्राम है, देखेंगे ऑप्शन नंबर इस टाइप से बी में दिख रहा है, ठीक है। यानी ये क्या हो गई दोस्तों, कुछ माताएं हो, देखिए माताएं हो गई, और माताओं में से कुछ माताएं क्या होती है दोस्तों, कवित्री होती है, और ये क्या हो गया दोस्तों, ये पिता हो गया, ठीक है। यानी इस टाइप से वेन डायग्राम बनेगा, यानी आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। प्रश्न ये कह रहा है दोस्तों, दिए गए विकल्पों में से जो असंगत है उसे ज्ञात करें। असंगत मतलब दोस्तों क्या, यहाँ पे दोस्तों कुछ संख्याएं दी गई है और यहाँ पे चार विकल्प दिया गया है, इनमें दोस्तों क्या है, एक अलग है, उसी की पहचान करना है कौन अलग है। तो कैसे पहचान करेंगे, पहले तो आप संख्याओं को ध्यान से देखिए। एक सौ तेईस है, दो सौ चौंतीस है, एक सौ उनतीस है और एक सौ अड़तालीस है। तो ध्यान देंगे दोस्तों अगर क्वेश्चन को, तो यहाँ पे देखेंगे ये एक सौ तेईस है, विषम संख्या है, ये क्या है दोस्तों, सम है, ये विषम है, सम है। अगर इसमें तीन संख्याएं दोस्तों सम होती, एक विषम होता तो हम बता देते विषम वाले को, अलग हो जाता। या दोस्तों क्या होता दोस्तों, यहाँ देखिएगा तीन विषम होता या तीन सम होता और एक विषम होता या एक सम होता, ऐसे होता तो हम अलग बता लेते। लेकिन यहाँ पे क्या है दोस्तों, दो सम है, दो विषम है, तो ऐसे सम विषम के आधार पे हम यहाँ पे आंसर नहीं देंगे। अब आप क्या करेंगे, इसको आसान तरीका फिर से बता रहा हूं, आप देखिए ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन को यहाँ समझिएगा। अगर मैं बोलूँ दोस्तों आप इसको तीन से भाग करिए, इसको तीन से भाग करेंगे तो ये पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा, तीन चौको बारह, तीन एकम तीन, इकतालीस बार में। इसे भी अगर दोस्तों मैं बोलूँ तीन से भाग करिए तो देखिए तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा और यहाँ पे चौबीस होगा, तीन अठे चौबीस, पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। अगर मैं बोलूं एक सौ उनतीस को तीन से भाग करिए तो इसे भी देख कटेगा दोस्तों, तीन चौको बारह और तीन तिरी के नौ, ये भी पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। मैं बोलूं एक सौ अड़तालीस को तीन से भाग करिए तो ये पूरा पूरा विभाजित नहीं होगा, यानी ये प्रश्न का क्या होगा आंसर दोस्तों, एक सौ अड़तालीस ये क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा, अलग हो जाएगा। क्यों अलग होगा? क्योंकि दोस्तों इसमें बाकी जो तीन संख्याएं हैं वो तीन से विभाजित हो रही है, यानी तीन से उसमें भाग जा रहा है, लेकिन एक सौ अड़तालीस में दोस्तों तीन से पूरा पूरा भाग नहीं जा रहा है, इसलिए एक सौ अड़तालीस क्या हो जाएगा, इस श्रृंखला यानी कहने का मतलब है ये जो आपका सीरीज चल रहा है इसमें अलग हो जाएगा, विषम हो जाएगा, असंगत हो जाएगा, यानी एक सौ अड़तालीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, प्रश्न में ऐसे नहीं होके तीन से ही सब में भाग नहीं जाता है, कभी कभी चार से भी कटता है एक संख्या है, कभी कभी पांच से भी कटती है, कभी कभी छह से भी कटती है, यानी प्रश्न जैसा रहता है उसी अकॉर्डिंग हम सोचेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा इस बात को भी। चलिए, क्वेश्चन अच्छे लगे हैं, समझ में आ रहे हैं दोस्तों, तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर भी फटाफट कर दीजिए, फेसबुक व्हाट्सएप टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो, जो नए स्टूडेंट हो हमसे जरूर जुड़ जाएंगे। दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि मैं जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। दोस्तों हम एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन ही कराते हैं, इसलिए आप हमसे जरूर जुड़िए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन हम आपको बता दें दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके लिए आसान तरीका बता रहा हूं, एक लाइन में आंसर आ जाएगा, बहुत आसान तरीका, ब्लड रिलेशन का है। देखिए सिंपल तरीका है। क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, डब्ल्यू टी का भाई है जिसकी केवल एक बहन एन है, एन का डब्ल्यू की बेटी से क्या संबंध है? तो आपको पहले भी बताया हूं ना दोस्तों, ब्लड रिलेशन, रक्त संबंध वाले प्रश्न कैसे सॉल्व किया जाता है, पीढ़ी दर पीढ़ी कैसे लिखा जाता है। तो चलिए डायरेक्ट हम सॉल्व करते हैं। देखिएगा कह रहा है डब्ल्यू टी का भाई है, क्या है दोस्तों, डब्ल्यू किसका भाई है दोस्तों, टी का भाई है, डब्ल्यू टी का भाई है। और कह रहा है जिसकी केवल एक एक जिसकी केवल एक बहन एन है, जिसकी केवल एक बहन है, एक बहन है एन है, यानी ये भी क्या है दोस्तों, टी भी भाई है और एक बहन एन है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा अगला क्या बोल रहा है, अगले लाइन में देखिए कह रहे हैं एन का डब्ल्यू की बेटी से क्या संबंध होगा। या जो एन है ना दोस्तों, डब्ल्यू की बेटी, यानी कि डब्ल्यू की बेटी जो भी होगी वो यहाँ पे आएगी। यहाँ पे ये नहीं लिखा है कि जे के ए बी सी डी कोई इसकी बेटी है, यहाँ पे जो भी होगी दोस्तों इसकी बेटी होगी, कोई भी हो सकती है। तो बोल रहा है दोस्तों एन का डब्ल्यू की बेटी से क्या संबंध है, यानी कहने का मतलब है दोस्तों एन क्या लगेगी डब्ल्यू की बेटी की। तो यहाँ पे बताइएगा दोस्तों ये डब्ल्यू की ये बेटी है तो ये डब्ल्यू इसका क्या लगेगा, पिता, और ये क्या लगेगी दोस्तों डब्ल्यू की ये क्या लगेगी, बहन लगेगी, यानी पिता की बहन। यानी मान लीजिए दोस्तों आप हैं, आपके पिताजी की बहन, आओ आपकी क्या लगेंगी, बुआ लगेंगी ना, बुआ जी लगेंगी, कहने का मतलब बुआ। देखिए बुआ किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर ए में है, आपका ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा।
तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक बात और बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ में कमजोर छात्र हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि सेकंड वाले चैनल दोस्तों एग्जाम फिनिशर पे दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। एग्जाम फिनिशर का लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं एग्जाम फिनिशर। उस चैनल पर जाइए दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि वहाँ मैं जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो दूँ उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। वहाँ पे दोस्तों मैं इंपॉर्टेंट वीडियो देना कंटिन्यू कर दिया हूँ, इसलिए उस चैनल से आप लोग जरूर जुड़ जाइए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन हम आपको बता दें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, पूछा गया प्रश्न है और ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। सिंपल तरीका बता रहा हूं, क्वेश्चन को देखिएगा, क्वेश्चन क्या कह रहा है पहले ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, यहाँ पे पहले क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन ये कह रहा है दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। संबंधित संख्या कहने का मतलब है दोस्तों, ये बोल रहा है आठ का संबंध, देख सॉरी देखिएगा चौसठ का संबंध जिस प्रकार से आठ से, उसी प्रकार से इन विकल्पों में से किस विकल्प का संबंध दोस्तों एक सौ पच्चीस से होगा। तो बताइए इसको आप कैसे करेंगे दोस्तों, कैसे करेंगे इसको, आप ऐसे करेंगे, देखिएगा ध्यान दीजिएगा। देखिए अगर मैं बोलूं आप कैसे इसको सोचेंगे, ये देखिए आप ऐसे भी सोच सकते हैं, आठ का अगर हम स्क्वायर कर दें, ये आठ है ना, आठ का दोस्तों स्क्वायर कर देंगे तो क्या होगा, चौसठ होगा। चौसठ होगा ना, कितना होगा दोस्तों, चौसठ। और चौसठ देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। एक सौ पच्चीस का दोस्तों स्क्वायर कितना होता है, एक सौ पच्चीस का दोस्तों स्क्वायर होता है पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। तो पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस यहाँ पे होगा। लेकिन देखिए क्या किसी ऑप्शन में पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस लिखा है, तो देखेंगे किसी भी ऑप्शन में नहीं लिखा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, प्रश्न को हम ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे, कुछ अलग तरीके से सोचेंगे। अलग तरीके से कहने का मतलब क्या है दोस्तों, अब देखिए चौसठ को आठ किया है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किसको हम करें कि एक सौ पच्चीस हो जाए, कहने का मतलब ऐसे भी आप सोच सकते हैं। अगर दोस्तों ये देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर मैं बोलूं ये आठ का चौसठ कर दिया तो ये क्या किया दोस्तों, गुने आठ किया है। तो एक सौ पच्चीस को भी हम क्या करेंगे, गुने आठ ही करेंगे। तो एक सौ पच्चीस गुने आठ दोस्तों होता क्या है दोस्तों, एक हजार होता है। क्या होता है, एक हजार। देखिए एक हजार किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर बी में है। आपका ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिएगा क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। वीडियो बनाने में काफी मेहनत लगती है, आप अगर जो लाइक करते हैं तो काफी मोटिवेशन मिलता है और भी मैं अच्छे अच्छे वीडियो आपको बना के दूंगा, ठीक है। तो लाइक जरूर किया करिए। आप आपके साथ जबकि फ्रेंड भी, जितने फ्रेंड सर्किल है आपके, जो भी रिलेटेड ग्रुप है उनसे भी दोस्तों वीडियो को शेयर जरूर किया करिए। तो देखिए क्वेश्चन ये होमवर्क का क्वेश्चन है, टेस्ट का क्वेश्चन है, यानी आज का प्रश्न है। इसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना इसका सही आंसर क्या होगा। जिन दोस्तों को नहीं पता है वो क्या करेंगे, रीजनिंग का पार्ट नंबर एक सौ पचपन देख लेंगे। पार्ट नंबर एक सौ पचपन के क्वेश्चन नंबर चौथा है, पार्ट नंबर एक सौ पचपन में दोस्तों इसको फुल डिटेल में मैं समझाऊं इस टाइप के प्रश्नों को कैसे बिना पेन उठाए सेकंडों में सॉल्व किया जाता है। पार्ट नंबर एक सौ पचपन आपको मिले कहाँ दोस्तों, इसका लिंक यहाँ ऊपर आई बटन पे दे दिया दोस्तों, यहाँ आई बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्ट पार्ट नंबर एक सौ पचपन देख सकते हैं। एक बात और बता दूं दोस्तों, जो नए स्टूडेंट है उनके लिए बता दूं दोस्तों, ये पंचम Publisher की ई बुक है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे आप दोस्तों रेलवे की एग्जाम देंगे, एस एस सी की एग्जाम देंगे या अदर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस ई बुक को आप लेंगे कहां से, इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, उस लिंक पर क्लिक करके इस ई बुक को आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या भी होती है तो दोस्तों ये पंचम Publisher का कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस ई बुक को दोस्तों मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं, जो बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस ई बुक को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। और ये वीडियो दोस्तों आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए ताकि आपको डेली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।